दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे UPPCS प्रारंभिक परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण सीसैट प्रश्न पत्र के अंतर्गत सामान्य हिंदी तथा बोधगम्यता यानी कॉम्प्रिहेंशन के वर्ष 2012 से 2014 में पूछे गए प्रश्नों को, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। इन प्रश्नों को सॉल्व करते समय हम इसकी व्याख्या भी करते चलेंगे ताकि आप आसानी से इसे समझ सकें। तो आइए शुरू करते हैं UPPCS प्रारंभिक परीक्षा के लिए सीसैट के अंतर्गत सामान्य हिंदी तथा बोधगम्यता के वर्ष 2012 से 2014 में पूछे गए प्रश्नों का रिवीजन। देखिए, सबसे पहले हम 2014 के प्रश्न पत्र को देखेंगे। सबसे पहला प्रश्न इसमें कॉम्प्रिहेंशन से है। देखिए दोस्तों, प्रश्न संख्या 145 से 148 तक इस कॉम्प्रिहेंशन यानी गद्यांश के आधार पर आपको उत्तर देना है। आइए गद्यांश देख लेते हैं। मनुष्य की समस्याएं दो प्रकार की हैं। एक समस्या शरीर की है, जिसका समाधान रोटी और वस्त्र और अन्य आदि भौतिक सुविधाएं मानी जा सकती हैं, किंतु सब प्रकार से सुखी मनुष्य भी दुख, दौर्मनस्य, रोग, शोक, जरा और मरण का शिकार होता है। इस समस्या का समाधान न तो रोटी और वस्त्र, न मोटर और महल हो सकते हैं। प्राचीन और मध्यकालीन विश्व शारीरिक समस्याओं से अधिक अपनी आध्यात्मिक समस्याओं को प्रमुख मानता था। इसी से उस समय आध्यात्म विद्या का सभी देशों में विकास हुआ और मनुष्य मानने लगा कि जो सत्य प्रयोगशाला में परखा नहीं जा सकता, डॉक्टर के स्टेथोस्कोप और सर्जन की छुरी से छुआ नहीं जा सकता, वह या तो सत्य नहीं है अथवा है तो ऐसा जिसकी ओर मनुष्य को ध्यान नहीं देना चाहिए। और विज्ञान ज्यों-ज्यों नई विजय प्राप्त करता गया, त्यों-त्यों अधिकाधिक मनुष्य उसके भक्त बनते गए। यहाँ तक कि आध्यात्मवादियों को भी आवश्यकता अनुभूत होने लगी कि अपनी बातों को जहाँ तक संभव हो विज्ञान की भाषा में रखे, किंतु विज्ञान की वृद्धि से मनुष्य की शाश्वत समस्याएं दूर नहीं हुई। वह आज भी दुखी है, वह आज भी रोग, शोक, जरा और मरण का शिकार होता है। तथा सबसे बड़ी बात तो यह है कि पहले जिन सुखों की लोग कल्पना भी नहीं कर सकते थे, उन सुखों के शैल पर बैठा हुआ मनुष्य भी चंचल, विषाण और अशांत है, और उतना अशांत है जितना पहले के युग में शायद ही कोई रहा हो। अतएव चिंतकों पर यह प्रतिक्रिया हुई कि मनुष्य की समस्याओं का समाधान विज्ञान भी नहीं है, क्योंकि विज्ञान से शरीर चाहे जितना सुखी हो जाए, आंतरिक संतोष में वृद्धि नहीं होती है, उल्टे दिनों दिन उसकी मात्रा घटती जाती है। तो इस कॉम्प्रिहेंशन के आधार पर पहला प्रश्न है कि प्राचीन और मध्यकालीन विश्व के जीवन के विषय में चिंतन की दृष्टि क्या थी। ऑप्शन देखिए कि वह शारीरिक समस्याओं को प्रमुख मानता था, वह शारीरिक समस्याओं से अधिक आध्यात्मिक समस्याओं को प्रमुख मानता था, विज्ञान ही उसके लिए परम सत्य था, या फिर सभी समस्याओं के निदान के लिए विज्ञान उसके लिए वरेण्य था। तो सही उत्तर हो जाएगा गद्यांश के आधार पर दोस्तों, प्राचीन और मध्यकालीन विश्व की जीवन के विषय में चिंतन दृष्टि ये थी कि वह शारीरिक समस्याओं से अधिक आध्यात्मिक समस्याओं को प्रमुख मानता था। अगला प्रश्न है, विज्ञान का सत्य किस बात पर आधारित है? तो दोस्तों, विज्ञान का सत्य ये प्रयोगशाला में परीक्षण पर आधारित है और इस परिच्छेद में ये स्पष्ट किया गया है कि विज्ञान का सत्य प्रयोगशाला में परीक्षण पर आधारित है। अगला प्रश्न है कि विज्ञान की सीमा यानी लिमिटेशंस क्या है? तो उत्तर हो जाएगा, देखिए, विज्ञान की सीमा ये है कि वह पूर्ण आत्मिक संतोष प्रदान नहीं कर पाता है। और गद्यांश में कहा गया है कि विज्ञान की कुछ सीमाएं हैं, मतलब विज्ञान की सीमा ये है कि वह पूर्ण आत्मिक संतोष प्रदान नहीं कर पाता है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, उपर्युक्त गद्यांश के अनुसार देखिए चार कथनों में से सही क्या है। पहला है कि विज्ञान की उन्नति से मनुष्य की शाश्वत समस्याएं दूर हो गई हैं। दूसरा है कि मानव समाज आज पहले की अपेक्षा अधिक सुखी और शांत है। तीसरा है कि जिन सुखों की कल्पना भी नहीं की जा सकती थी आज वे सबको सुलभ हैं। और चौथा है मनुष्य की सभी समस्याओं का समाधान विज्ञान भी नहीं है। तो इस गद्यांश के आधार पर एकदम सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा कि विज्ञान की इतनी प्रगति के बावजूद भी मनुष्य की सभी समस्याओं का समाधान विज्ञान भी नहीं है। अब आइए सामान्य हिंदी से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। द्विज के अनेकार्थी शब्दों में से कौन सा एक शब्द नहीं आता है? ये प्रश्न देखिए पुराने वर्षों में या पिछले वर्षों में दोहराया भी गया है। ब्राह्मण, पक्षी, दांत और विदेह, इनमें से कौन द्विज के अनेकार्थी शब्द में नहीं आता है? तो सही उत्तर हो जाएगा विदेह, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों, विदेह शब्द द्विज का अनेकार्थी नहीं है, जबकि इसके अन्य रूप हैं ब्राह्मण, दांत, अंडज, पक्षी और चंद्रमा आदि। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है? राजकुमार, यज्ञवेदी, आजन्म और ग्रामवासी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, आजन्म समास जो है ये तत्पुरुष समास नहीं बल्कि अव्ययी भाव समास से संबंधित है, जबकि राजकुमार, यज्ञवेदी और ग्रामवासी ये तत्पुरुष समास के उदाहरण हैं।
देखिए, अव्ययी भाव समास में क्या होता है कि पूर्व पद प्रधान होता है, जैसे आजीवन, आजन्म, प्रतिदिन, जबकि अव्ययी भाव समास में पूर्व पद प्रधान होता है। तत्पुरुष समास में पूर्व पद गौण और उत्तर पद प्रधान होता है। तो देख लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और समास पद और देख सकते हैं कि इसमें आजन्म जो है वो अव्ययी भाव समास है, न कि तत्पुरुष समास। तो सही उत्तर आपका आजन्म हो जाएगा। अगला प्रश्न, एक मुहावरा है, सिर से पानी गुजर जाना, इस मुहावरे का उपयुक्त अर्थ क्या है आपको बताना है। गहरे पानी में स्नान करना, सहनशीलता की सीमा टूट जाना, अच्छी प्रकार से सिर धोना या डूबने से बच जाना। तो सिर से पानी गुजर जाना इस मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों सहनशीलता की सीमा टूट जाना। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ग्रस्त का विपरीतार्थक शब्द क्या होता है? तो विलोम शब्द पढ़ने के क्रम में आप जानते हैं कि ग्रस्त का विपरीतार्थक मुक्त होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शब्द तद्भव नहीं है? तो तद्भव नहीं है यानी तत्सम है। तो यहाँ पर देखिए तस्कर, पत्ता, हाथ और अंधेरा। तो आप देख सकते हैं इसमें तस्कर शब्द ये तत्सम शब्द का उदाहरण है, जबकि पत्ता, हाथ और अंधेरा ये तद्भव शब्द हैं, आप देख लीजिए। अगला प्रश्न है, आलमारी किस विदेशी भाषा का शब्द है? तो सही उत्तर है आलमारी मूल रूप से पुर्तगाली भाषा का शब्द है। अगला प्रश्न है, मूक का विलोम क्या है? तो मूक का विलोम वाचाल होता है। आप देखिए अल्पभाषी शब्द का विलोम बातूनी होता है या मृदुभाषी का कटुभाषी होता है। अगला प्रश्न बताना है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? पहला है कि यह व्यर्थ बात करने से कोई लाभ नहीं है। दूसरा है संपूर्ण देश भर में निराशा छा गई। तीसरा है भाई ने भाई के साथ सलाह की। और चौथा है कृपया पत्रोत्तर शीघ्र दें। तो इसमें इन चारों का शुद्ध वाक्य जो है इनमें कृपया पत्रोत्तर शीघ्र दें, ये आपका सही हो जाएगा। पहला कथन दिया गया है कि यह व्यर्थ बात करने से कोई लाभ नहीं है, तो इसमें व्यर्थ की बात करने से कोई लाभ नहीं है, यह नहीं रहेगा। संपूर्ण देश भर में निराशा छा गई, तो या तो हो जाएगा संपूर्ण देश में निराशा छा गई या देश भर में या देश में निराशा छा गई। और तीसरा है भाई ने भाई के साथ सलाह की, तो इसमें हो जाएगा भाई ने भाई को सलाह दी। तो ये तीनों कथन ऊपर के गलत हैं। जो शुद्ध वाक्य है वो है कृपया पत्रोत्तर शीघ्र दें।
अगला प्रश्न है, किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? आधीन, व्यवहारिक, मिष्ठान और अत्यधिक। इनमें से सही उत्तर क्या है? तो सही उत्तर आपका हो जाएगा मिष्ठान्न जो है ये भी गलत है, मिष्ठान होता है। और आप देख सकते हैं इसमें से सही उत्तर हो जाएगा अत्यधिक। जो पर जो वर्तनी शुद्ध है ये सही वर्तनी अत्यधिक हो जाएगा। आधीन का अधीन होता है, व्यवहारिक का व्यावहारिक होता है और मिष्ठान्न का मिष्ठान होता है। और अत्यधिक का जो दिया गया है अत्यधिक जो है ये आपका अत्यधिक यानी यही सही स्पेलिंग है। अगला प्रश्न है, कौन सा किरण का पर्यायवाची शब्द नहीं है? मरीच, रश्मि, पुष्कर और दीप्ति। तो सही उत्तर है पुष्कर। पुष्कर शब्द किरण का पर्यायवाची नहीं बल्कि ये तालाब और सरोवर का पर्यायवाची है। अगला प्रश्न है, राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है, इस वाक्य में क्रिया का कौन सा रूप है? तो सही उत्तर है राम जो है लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है, इसमें प्रेरणार्थक क्रिया है। और आप जानते हैं कि जब कर्ता द्वारा स्वयं कार्य न करके किसी दूसरे को तत्संबंधी कार्य करने के लिए प्रेरित किया जाता है तो वहाँ पर प्रेरणार्थक क्रिया होती है। और दिए गए वाक्य में राम स्वयं पत्र नहीं लिखता बल्कि इसे लक्ष्मण से लिखवाता है, इसलिए यहाँ पर प्रेरणार्थक क्रिया है। 2014 के प्रश्न पत्र के बाद आइए सॉल्व करते हैं। 2013 में जो UPPCS प्रारंभिक परीक्षा थी उसके सीसैट प्रश्न में पूछे गए प्रश्नों को देखिए। महान व्यक्तियों में भौतिक वस्तुओं के प्रति जो है गैप है पाई जाती है और वाक्य के रिक्त स्थान में पूर्ति के लिए उपयुक्त शब्दों को छांटना है। निर्लिप्तता, लिप्तता, निष्कपटता या निपटता। तो सही उत्तर हो जाएगा, देखिए सही उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पर देख लीजिए एक शब्द है कि आयो शब्द निम्नलिखित में से किस बोली का है? तो आप देख सकते हैं कि ये ब्रज भाषा बोली का है, ब्रज भाषा का। और ब्रज भाषा मुख्यतः मथुरा, अलीगढ़, हाथरस, कासगंज, आगरा, बदायूं, बरेली, एटा, मैनपुरी और फिरोजाबाद में बोली जाती है। देखिए 2013 के प्रश्न पत्र का जो पहला है कि महान व्यक्तियों में भौतिक वस्तुओं के प्रति क्या पाई जाती है, तो ये निर्लिप्तता पाई जाती है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, खर शब्द का निम्नलिखित में से अर्थ नहीं है। गधा, बाण, तिनका और एक राक्षस। तो सही उत्तर हो जाएगा बाण। बाण दोस्तों ये खर का पर्यायवाची गधा, खोता, रासभ, एक राक्षस, फूस, तिनका, मूर्ख, शंखकर्ण, धूसर और बैसाख नंदन आते हैं। खर का अर्थ बाण नहीं होता है। बाण का जो एक पर्यायवाची होता है वो देखिए शर होता है, या फिर तीर, तोमर और सायक, ये सभी बाण के पर्यायवाची हैं। कवि का स्त्रीलिंग शब्द क्या है? तो कवि का स्त्रीलिंग कवयित्री होता है। तो याद रखिएगा ऑप्शन सी सही है।
और ये प्रश्न आपके वाक्य शुद्धि में भी आता है, याद रखिएगा। इसमें कवयित्री का जो आपको वाक्य जो शब्द शुद्धि या स्पेलिंग वर्तनी शुद्धि करने के लिए पूछा जाता है कि कवित्री, कवियत, कवित्रयी, कवियित्री में कौन सा सही शब्द है, सही जो है वर्तनी है, तो इसमें कवयित्री जो है वो सही वर्तनी है, कवि का स्त्रीलिंग शब्द है। अगला प्रश्न है कि आंखों में गड़ना इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो उत्तर हो जाएगा वस्तु को पाने की उटकत लालसा होना। तो याद रखिएगा दोस्तों, आंखों में गड़ने का मतलब है किसी वस्तु को पाने की उत्कट लालसा या बुरा लगना। उन्मूलन का विलोम क्या है? तो आप जानते हैं उन्मूलन का विलोम होता है, देखिए उन्मूलन का विलोम जो होता है ये रोपण होता है। तो उन्मूलन का अर्थ होता है नाश, तहस नहस या जड़ से समाप्त करना, तो इसका विलोम रोपण हो जाएगा, ऑप्शन सी। विश्लेषण का विलोम संश्लेषण हो जाएगा, अवमूल्यन का विलोम अधिमूल्यन होता है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सदा बहुवचन में प्रयोग होता है? शिशु, भक्ति, पुस्तक और प्राण। तो सही उत्तर है प्राण शब्द हमेशा बहुवचन में प्रयोग होता है, जैसे उसके प्राण निकल गए। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किस एक में कर्मधारय समास नहीं है? पहला है कि लड़का भूख से अधमरा हो गया था। दूसरा है कि तुम्हें अपना भला बुरा स्वयं सोचना चाहिए। तीसरा है कि विवाह संबंध में ऊंच नीच देखनी पड़ती है। और चौथा है उठो दिया बत्ती का समय हो गया है। तो सही उत्तर है विकल्प डी जो है दोस्तों, इसमें कर्मधारय समास नहीं है। इसका कारण ये है कि कर्मधारय समास जो होता है विशेषणों भय पद कर्मधारय समास, इसमें दोनों पद विशेषण होते हैं, जैसे भला बुरा, सुनी अनसुनी आदि। उठो दिया बत्ती का समय हो गया है, ये आपका कर्मधारय समास नहीं है। अगला प्रश्न है देखिए वागजाल का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो वागजाल, वाक प्लस जाल, तो इसमें क आधा क और ज जो है ग में परिवर्तित हो गया है। तो ऑप्शन, सही ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों? सही ऑप्शन आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, वाक प्लस जाल, ये वागजाल होता है। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सरिता का पर्याय नहीं है? तटनी, त्रिपथगा, निम्ना और तरंगड़ी। तो सही उत्तर है दोस्तों त्रिपथगा। त्रिपथगा सरिता का पर्याय नहीं है। सरिता के पर्यायवाची शब्दों में तरंगड़ी, निम्नगा, तटनी, प्रवाहिनी, पयस्विनी, नदी, जलधारा, शैवालिनी, अपगा, निर्झरणी आदि हैं। त्रिपथगा जो है ये गंगा का पर्यायवाची है।
अगला प्रश्न है, रचना की दृष्टि से क्रिया के कौन से भेद होते हैं? तो सही उत्तर है, रचना की दृष्टि से क्रिया के दो भेद होते हैं, एक तो सकर्मक क्रिया होती है और दूसरी अकर्मक क्रिया। तो याद रखिएगा, अकर्मक और सकर्मक दो क्रियाएं हैं। सकर्मक क्रिया होती है जिसमें कर्म का होना आवश्यक है, जैसे मोहन बांसुरी बजाता है, और अकर्मक क्रिया जिसमें कर्म का अभाव होता है, जैसे राम पढ़ता है। अगला प्रश्न है, य र ल व व्यंजनों को क्या कहा जाता है? स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, उष्म व्यंजन और इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है य र ल व व्यंजनों को अंतस्थ व्यंजन कहा जाता है। इनमें य और व अर्धस्वर और र लुंठित और ल पार्श्विक वर्ण है। तो सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, य र ल व व्यंजनों को अंतस्थ व्यंजन कहा जाता है। अगला प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। अंत्याक्षरी, पूज्यनीय, तदोपरांत या कवयित्री। तो इसमें सही वर्तनी वाला शब्द अंत्याक्षरी है। तो देखिए दोस्तों, अंत्याक्षरी जो है वो सही शब्द है। पूज्यनीय का पूजनीय होता है, पूजनीय, तदोपरांत का तदुपरांत होता है और कवयित्री का सही शब्द कवयित्री हो जाएगा। अब आइए दोस्तों, गद्यांश के आधार पर यानी कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड क्वेश्चन है, इसका आपको उत्तर देना है इनसे आधारित प्रश्नों को। कॉम्प्रिहेंशन पढ़ते हैं। भाषा के प्रयोग दो रूपों में किया जाता है, एक तो सामान्य जिसमें लोक व्यवहार होता है और दूसरा साहित्य रचना के लिए जिसमें प्रायः आलंकारिक भाषा का प्रयोग किया जाता है। साहित्यिक रचना के लिए उपयुक्त भाषा लोक भाषा का कार्य करते हुए भी उससे भिन्न होती है, क्योंकि इसमें कवि की कल्पना भी काम करती है और उसे परिमार्जित रूप में प्रस्तुत करती है। विद्वानों का अनुमान है कि जब से संसार में साहित्य का सृजन आरंभ हुआ है तभी से आलंकारिक भाषा प्रयोग में लाई जा रही है। संसार का प्राचीनतम ग्रंथ ऋग्वेद तथा आदि महाकाव्य रामायण इस बात के प्रत्यक्ष प्रमाण हैं। इन दोनों रचनाओं में अलंकृत भाषा के उत्कृष्ट उदाहरण प्राप्त होते हैं। संसार के समस्त कवियों और साहित्यकारों ने इसी प्रवृत्ति का अनुकरण किया है। वस्तुतः अलंकृत भाषा के अभाव में काव्य काव्य नहीं कहलाता। इसी बात का समर्थन करते हुए भी कहा गया है कि अलंकार विहीन कविता विधवा के समान होती है। आचार्य भामह का भी कथन है कि जिस प्रकार किसी रमणी की सुंदरता अलंकारों के बिना पूर्ण नहीं होती, उसी प्रकार साहित्य भी आभूषणों के बिना शोभा नहीं पाता है। आचार्य दंडी ने अलंकारों को काव्य का शोभा विधायक धर्म माना है। आचार्य मम्मट और विश्वनाथ ने भी काव्य में अलंकार की महत्ता स्वीकार करते हुए उन्हें सौंदर्य के उपकारक और शब्दार्थ के शोभातिशायी धर्म कहा है। तो आइए इस पर आधारित प्रश्नों को देखते हैं।
प्रश्न है कि संसार के अधिकांश कवियों ने जिस भाषा विषयक प्रवृत्ति का अनुकरण किया है वह प्रवृत्ति कौन सी है, आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए, ये प्रवृत्ति आपकी है अलंकृत भाषा का प्रयोग, ऑप्शन बी। दोस्तों आप देख सकते हैं कि संसार के अधिकांश कवियों ने अलंकृत भाषा प्रयोग की प्रवृत्ति अपनाई है। शब्दार्थ के शोभातिशायी धर्म अलंकार के समर्थक आचार्य कौन से हैं? विश्वनाथ, भामह, दंडी और बाणभट्ट। तो इसमें गद्यांश के अंतिम पंक्ति में बताया गया है कि विश्वनाथ शब्दार्थ के शोभातिशायी धर्म अलंकार के समर्थक आचार्य हैं। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? प्रश्न संख्या 174, इसका सही उत्तर विश्वनाथ हो जाएगा, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, साहित्यिक भाषा और लोक भाषा में एक प्रमुख अंतर है कि प्रथम जो है ये साहित्यिक भाषा और इसमें लोक भाषा में ये है कि प्रथम भाषा परिमार्जित होती है और लोक भाषा अपरिमार्जित होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न, लोक व्यवहार की भाषा कैसी होती है? तो आप बता सकते हैं कि लोक व्यवहार की जो भाषा होती है ये बोलचाल के सामान्य लोक भाषा होती है। दूसरा जो इसके अगले भी आगे भी गद्यांश को ध्यान से पढ़ना है और उत्तर के लिए गद्यांश में वर्णित तथ्यों के आधार पर देना है। आज तीसरी दुनिया के विकासशील देशों में देश के आधुनिकीकरण और विकास में रुचि रखने वाले व्यक्तियों के लिए भूमंडलीकरण एक मोहक शब्द है। अमेरिका तथा उसकी बिरादरी के एकाधिकारवादी बड़े पूंजीवादी देशों ने गरीबी से संघर्ष कर रहे विकासशील देशों के त्वरित विकास के लिए इससे एक और कारगर प्रभावी उपाय के रूप में प्रचारित किया है। विकास के प्रश्न को केवल अर्थशास्त्र की दृष्टि से देखने वाले इन बड़े राष्ट्रों का मानना है कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद और राष्ट्रीय आय की वृद्धि में इसकी भूमिका चमत्कारिक है। इस अर्थ में भूमंडलीकरण आज विश्व में विकास का नया और आकर्षक नारा बन गया है। आर्थिक विकास के संदर्भ में भूमंडलीकरण का अर्थ है किसी देश की अर्थव्यवस्था को अन्य देशों की अर्थव्यवस्था से संबद्ध कर उसे विश्वव्यापी बनाना। इसके लिए सभी वस्तुओं के आयात को खुली छूट, सीमा शुल्क में कमी, विदेशी पूंजी के मुक्त प्रवाह की अनुमति, सेवा क्षेत्र विशेषकर बैंकिंग, बीमा और जहाज रानी क्षेत्रों में विदेशी पूंजी निवेश आदि उदार अर्थनीतियों को अपनाना आवश्यक है। आर्थिक उदारीकरण भूमंडलीकरण की आधारभूत शर्त है, जिसके बिना देश की अर्थव्यवस्था का विश्वव्यापी आयाम नहीं दिया जा सकता है। उदारीकरण का अर्थ है देश के उद्योग, व्यापार, लघु उद्योग और निर्यात की उपेक्षा कर देश में विदेशी उद्योग और व्यापार स्थापित करने, और आयात को बढ़ावा देने की उदारता बरतना। इस प्रकार भूमंडलीकरण निर्यात की तुलना में आयात और स्वदेशी उद्योग धंधों की अपेक्षा विदेशी उद्योग धंधों को प्रोत्साहन देने की आधारभूत नीति को अपना कर चलता है, जो किसी भी राष्ट्र के हित में नहीं है। विश्व के बड़े पूंजीवादी राष्ट्रों ने भूमंडलीकरण को विकासशील देशों के लिए एक अद्भुत वरदान माना है, गोया वह उन देशों के विकास के लिए अलादीन का चिराग हो। इसमें पहला प्रश्न है कि भूमंडलीकरण में क्या होता है। उत्तर है, भूमंडलीकरण में गद्यांश के आधार पर बड़े देशों द्वारा छोटे देशों के शोषण की भावना निहित होती है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अलादीन के चिराग का अर्थ क्या होता है? तो अलादीन के चिराग का अर्थ होता है अभिप्सित वस्तु या जिसकी इच्छा की गई हो। तो आप देख सकते हैं अलादीन के चिराग का अर्थ है अभिप्सित वस्तु। अगला प्रश्न है कि इस गद्यांश में सर्वाधिक, इस गद्यांश का सर्वाधिक उपयुक्त शीर्षक क्या होना चाहिए? तो सही उत्तर है, इसका सही उत्तर भूमंडलीकरण होना चाहिए, ऑप्शन सी। देखिए ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। इस गद्यांश का जो अभी अभी हमने पढ़ा है, इसका सही उत्तर भूमंडलीकरण है। भूमंडलीकरण से किसको प्रोत्साहन मिलता है या क्या होता है? तो सही उत्तर है दोस्तों, भूमंडलीकरण से विदेशी उद्योग धंधों को प्रोत्साहन मिलता है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न भी कॉम्प्रिहेंशन पर आधारित है। कॉम्प्रिहेंशन पढ़ते हैं। शील युक्त व्यवहार मनुष्य की प्रकृति और व्यक्तित्व को उद्घाटित करता है। उत्तम प्रशंसनीय और पवित्र आचरण ही शील है। शील युक्त व्यवहार प्रत्येक व्यक्ति के लिए हितकर है। इसे मनुष्य की ख्याति बढ़ती है। शीलवान व्यक्ति सबका हृदय जीत लेता है और शील युक्त व्यवहार से कटुता दूर भागती है। इससे शंका और संदेह की स्थितियां कभी उत्पन्न नहीं होती। इससे ऐसा सुखद वातावरण सृजित होता है जिसमें सभी प्रसन्नता का अनुभव करते हैं और शीलवान व्यक्ति अपने संपर्क में आने वाले सभी लोगों को सुप्रभावित करता है। शील इतना प्रभुत्वपूर्ण होता है कि किसी कार्य के बिगड़ने की नौबत नहीं आती है। अधिकारी, अधीनस्थ, शिक्षक, शिक्षार्थी, छोटे बड़ों आदि सभी के लिए शील युक्त व्यवहार समान रूप से आवश्यक है। शिक्षार्थी में शील का अभाव है तो वह अपने शिक्षक से वांछित शिक्षा प्राप्त नहीं कर सकता। शीलवान अधिकारी या कर्मचारी में आत्मविश्वास की वृद्धि स्वतः ही होने लगती है और साथ ही उसके व्यक्तित्व में शालीनता आ जाती है। इस अमूल्य गुण की उपस्थिति में अधिकारी वर्ग और अधीनस्थ कर्मचारियों के बीच, शिक्षक गण और विद्यार्थियों के बीच तथा शासक और शासित के बीच मधुर और प्रगाढ़ संबंध स्थापित होते हैं और प्रत्येक वर्ग की कार्यकुशलता में वृद्धि होती है। इस गुण के माध्यम से छोटे से छोटा व्यक्ति बड़े से बड़ों की सहानुभूति अर्जित कर लेता है। शील कोई दुर्लभ और दैवी गुण नहीं है, इस गुण को अर्जित किया जा सकता है। पारिवारिक संसार इस गुण को विकसित और विस्तारित करने में बड़ी भूमिका अदा करते हैं। मूल अधिक मूल भूमिका तो व्यक्ति स्वयं अदा करता है।
चिंतन, मनन, सत्य संगति, स्वाध्याय और सतत अभ्यास से इस गुण की सुरक्षा और इसका विकास होता है। सुसंस्कृत मनुष्य के चरित्र का यह शील अभिन्न अंग है और यह गुण मनुष्य को सच्चे अर्थों में मानव बनाता है। इस अमूल्य गुण को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाना प्रत्येक मनुष्य का परम कर्तव्य है। इससे मनुष्य की गरिमा बढ़ती है और उससे व्यक्तित्व में चार चांद लग जाते हैं। अब आइए इस गद्यांश पर आधारित प्रश्नों को सॉल्व कर लेते हैं। प्रश्न देख लीजिए दोस्तों। प्रश्न है कि आप देखिए, पहला प्रश्न है कि सील गुण के कारण अधिकारियों और कर्मचारियों में क्या होता है? तो सील गुण के कारण कर्मचारियों और अधिकारियों में मधुर और प्रगाढ़ संबंध स्थापित होता है। दूसरा है कि शील गुण किस कारण अर्जित किया जा सकता है? तो उत्तर है स्वयं के चिंतन, मनन, सत्संगति और सतत अभ्यास से। तीसरा है कि सील युक्त व्यवहार प्रत्येक व्यक्ति के लिए हितकर है, इसका कारण क्या है? तो सही उत्तर है शील युक्त व्यवहार प्रत्येक व्यक्ति के लिए हितकर है क्योंकि इससे कटुता दूर होती है। अगला प्रश्न है कि सीलवान व्यक्ति अपने संपर्क में आने वाले लोगों को कैसे प्रभावित करता है? तो देखिए, सीलवान व्यक्ति सुखद वातावरण के सृजन द्वारा अपने संपर्क में आने वाले लोगों को प्रभावित करता है और कहा जाता है कि हमारा माहौल जैसा होता है वैसा ही हमारा विचार भी बनते हैं। यानी अगर जो हम किसी अच्छे व्यक्ति के साथ हैं तो वहाँ का माहौल और वातावरण भी अच्छा ही होगा और बुरे लोग या जो शीलवान नहीं हैं उनकी संगत में वहाँ का वातावरण भी अच्छा नहीं होगा। अब आइए 2012 में सीसैट के अंतर्गत हिंदी और बोधगम्यता से पूछे गए प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से गलत विलोम शब्द युग्म कौन सा है? यहाँ पर प्रवेश का नवेश ये सही नहीं है, मूक का वाचाल विलोम होता है, भूत का भविष्य और पुरस्कार का तिरस्कार। तो सही उत्तर है प्रवेश। प्रवेश का विलोम शब्द निषेध होता है और अन्य सभी विकल्प आपके सही सुमेलित हैं। अगला प्रश्न जो है ये कहावत से संबंधित है, आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास, इसका अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है वांछित कार्य को छोड़कर अन्य कार्य में लग जाना। आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास यानी मुख्य कार्य को छोड़कर किसी अन्य कार्य में लग जाना। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन कमल का पर्यायवाची नहीं है? तो देखिए राजीव, कुवलय, जलद और अंबुज, इसमें से जलद दो जो है ये बादल का पर्यायवाची है, ये कमल का पर्यायवाची नहीं है। कमल के पर्यायवाची में सरोज, जलज, सारंग, पंकज, अरविंद, तामरस, मृणाल, वारिज, अंबुज, शतदल, कुवलय और राजीव ये कमल के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न है, देखिए स्वयंभू शब्द का अर्थ क्या होता है? तो सही उत्तर है स्वयंभू शब्द का अर्थ होता है स्वतः उत्पन्न, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है आपका, तल्लीन शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा दोस्तों? तो देखिए तवलीन, ये तवलीन, तत्लीन, तल्लीन, तत्लीन या तहलीन या तत्लीन। तो सही उत्तर आपका देखिए सही उत्तर ऑप्शन डी तत् प्लस लीन, ये तल्लीन का संधि विच्छेद है। अगला प्रश्न है, हिंदी वर्णमाला में उष्म व्यंजन कौन से कहे जाते हैं? तो जिन व्यंजनों में उच्चारण में रगड़ के कारण ऊष्मा उत्पन्न होती है उन्हें उष्म व्यंजन कहते हैं। इसमें श, श, स, ह उष्म व्यंजन है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, सदैव में कौन सी संधि है? तो ये कई बार पूछा गया है। तो दोस्तों सदैव में जो है वृद्धि संधि है, तो याद रखिएगा वृद्धि संधि का प्रयोग सदैव में किया गया है। सदा प्लस एव ये सदैव होता है, तो याद रखिएगा सदैव में वृद्धि संधि का प्रयोग किया गया है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में किसमें अकर्मक क्रिया प्रयुक्त हुई है? शिशु सो रहा है, बालक खेल रहा है, छात्र पढ़ रहा है या फिर छात्रा लिख रही है। तो सही उत्तर हो जाएगा शिशु सो रहा है, इसमें अकर्मक क्रिया प्रयुक्त हुई है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? अकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है कि जिस क्रिया के साथ कर्म न हो, न ही आ सकता हो, वहाँ अकर्मक क्रिया होती है। सोना एक अकर्मक क्रिया है, विकल्प ए आपका सही है। अगला है, कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया या अव्यय। तो सही उत्तर है कृदंत, कृत प्लस अंत होता है और कृदंत प्रत्यय क्रिया के साथ जुड़ते हैं, जैसे लिख प्लस ना, ये लिखना हो जाएगा। तो सही उत्तर कृदंत प्रत्यय क्रिया के साथ जुड़ते हैं, ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, वे अविकारी शब्द जो दो शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं क्या कहलाते हैं? तो सही उत्तर है ऐसे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्द, वाक्य या वाक्यांशों को जोड़ने का कार्य करते हैं, वे शब्द समुच्चय बोधक शब्द कहलाते हैं। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग किया जाता है उन वर्णों को क्या कहा जाता है? तो उन वर्णों को अघोष कहा जाता है। ऑप्शन ए, जिन वर्णों के उच्चारण में केवल सांस का प्रयोग होता है अघोष कहे जाते हैं। और प्रत्येक वर्ग के प्रथम दो वर्ण और श, श और स अघोष वर्ण के उदाहरण हैं।
अगला है वाक्यांश के लिए एक शब्द, जानने की इच्छा रखने वाला के लिए एक शब्द क्या है? तो इसके लिए एक शब्द जिज्ञासा है दोस्तों, ऑप्शन सी जिज्ञासा। देखिए जिज्ञासा जानने की इच्छा होता है और जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। जीने की इच्छा जिजीविषा है और आप देख लीजिए जिज्ञासु जानने की इच्छा रखने वाला और जानने की इच्छा जिज्ञासा कही जाती है। अब आइए कॉम्प्रिहेंशन यानी जो गद्यांश के आधार पर कुछ प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। इसमें गद्यांश को ध्यान से पढ़ते हैं। ईर्ष्या में प्रयत्नोपादिनी शक्ति बहुत कम होती है, उसमें वह वेग नहीं होता है जो क्रोध आदि में होता है, क्योंकि आलस्य और नैराश्य के आश्रय से उसकी उत्पत्ति ही होती है। जब आलस्य और नैराश्य के कारण अपनी उन्नति के प्रयत्न करना तो दूर रहा, हम अपनी उन्नति का ध्यान तक मन में नहीं ला सकते, तभी हार कर दूसरे की स्थिति की ओर बार बार देखते हैं और सोचते हैं कि यदि उसकी स्थिति न होती तो हमारी स्थिति जैसी है वैसी ही रहने पर बुरी न दिखाई देती। अपनी स्थिति को ज्यों का त्यों रखकर सापेक्षिकता द्वारा संतोष लाभ करने का ढीला यत्न आलस्य और नैराश्य नहीं है तो और क्या है। जो वस्तु उज्जवल नहीं है उसे मैला वस्तु के पास रखकर हम उसकी उज्ज्वलता से कब तक और कहाँ तक संतोष कर सकते हैं। जो अपनी उन्नति के प्रयत्न में बराबर लगा रहता है उसे न तो नैराश्य न ही हर घड़ी दूसरे की स्थिति से अपनी स्थिति के मिलान करने की जरूरत पड़ेगी। और ईर्ष्या की सबसे अच्छी दवा है उद्योग और आशा। जिस वस्तु के लिए उद्योग और आशा निष्फल हो उस पर से अपना ध्यान हटाकर दृष्टि की अनंतता का लाभ उठाना चाहिए। जिससे ईर्ष्या की जाती है उस पर ईर्ष्या का क्या प्रभाव पड़ता है उसे भी देख लेना चाहिए। ईर्ष्या अप्रेस्य मनोविकार है। किसी मनुष्य को अपने से ईर्ष्या अप्रेस्य मनोविकार है। किसी मनुष्य को अपने से ईर्ष्या करते समय उसको दे, करते देखकर हम भी बदले में उससे ईर्ष्या नहीं करने लगते। दूसरे को ईर्ष्या करते देखकर हम उससे घृणा करते हैं। दूसरे की ईर्ष्या का फल भोगकर हम उस पर क्रोध करते हैं, जिसमें अधिक अनिष्टकारी शक्ति होती है। अतः ईर्ष्या ऐसी बुराई है जिसका बदला यदि मिलता है तो कुछ अधिक ही मिलता है। इससे इस बात का आभास होता है कि प्रकृति के कानून में ईर्ष्या एक पाप या जुर्म है। अपराधी ने पहले अपराध से जितना कष्ट दूसरे को पहुंचाया, अपराधी को भी केवल उतना ही कष्ट पहुंचाना सामाजिक न्याय नहीं है, अधिक कष्ट पहुंचाना न्याय है, क्योंकि निरपराध व्यक्ति की स्थिति को अपराधी की स्थिति से अच्छा दिखलाना न्याय का काम है। अब आइए इस अवतरण के आधार पर जो प्रश्न हैं उनके उत्तर देखते हैं। उपर्युक्त अवतरण के अनुसार देखिए, ईर्ष्या में क्रोध की तुलना में अधिक वेग होता है, ईर्ष्या में क्रोध की तुलना में कम वेग होता है। जो वेग क्रोध में होता है वह ईर्ष्या में नहीं होता और क्रोध और ईर्ष्या में बराबर वेग होता है। तो देखिए इसमें कहा गया है कि जो वेग क्रोध में होता है वह ईर्ष्या में नहीं होता। ऑप्शन सी जो है ये आपका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि जो अपनी उन्नति के प्रयास में लगा रहता है उसे, तो ये उस व्यक्ति को इतनी फुर्सत नहीं रहती कि वह हरदम दूसरे की स्थिति से अपनी स्थिति की तुलना करता रहे। तो ऑप्शन ए आपका सही है। तीसरा है कि किसी को अपने से ईर्ष्या देखकर बदले में हम, तो देख लीजिए बदले में हम भी उससे घृणा करने लगते हैं। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, आ, इसमें कहा गया है कि दूसरे परिच्छेद में बताया गया है कि किसी मनुष्य को अपने से ईर्ष्या करते देखकर हम उससे घृणा करने लगते हैं। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। और अगला प्रश्न है, ईर्ष्या का सबसे अच्छा उपचार क्या है? तो उत्तर हो जाएगा ईर्ष्या का सबसे अच्छा उपचार ईर्ष्यालु व्यक्ति से ईर्ष्या की जाए, ईर्ष्यालु को दंडित किया जाए, आशापूर्ण ढंग से अपना उद्योग किया जाए या ईर्ष्यालु को उसके हाल पर छोड़ दिया जाए। तो सही उत्तर है दोस्तों, ईर्ष्या की सबसे अच्छी दवा है उद्योग और आशा। तो सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है वो गद्यांश आधारित है। गद्यांश पढ़ते हैं। जैसे धृतराष्ट्र ने लौह निर्मित भीम को अपने अंक में भरकर चूर चूर कर दिया था, वैसे ही प्रायः पार्थिव व्यक्तित्व जो होते हैं दोस्तों, पार्थिव व्यक्तित्व की कल्पना करने भर से आप देख सकते हैं कि पार्थिव व्यक्तित्व की कल्पना निर्मित व्यक्तित्व को खंड खंड कर देता है। और इसे मैं अपना सौभाग्य समझती हूँ कि रविंद्र के प्रत्यक्ष दर्शन ने मेरी कल्पना प्रतिमा को अधिक दीप्त सजीवता दी, उसे कहीं से खंडित नहीं किया। पर उस समय मन में कुतूहल का भाव ही अधिक था, जो जीवन के शवसव का प्रमाण है। दूसरी बार जब उन्हें शांति निकेतन में देखने का सुयोग हुआ, तब मैं अपना कर्म क्षेत्र चुन चुकी थी। वे अपनी मिट्टी की कुटी श्यामली में बैठे हुए ऐसे जान पड़ो मानो काली मिट्टी में अपनी उज्जवल कल्पना उतारने में लगा हुआ कोई अद्भुत कर्मा शिल्पी हो। तीसरी बार उन्हें रंगमंच पर सूत्रधार की भूमिका में उपस्थित देखा। जीवन की संध्या बेला में शांति निकेतन के लिए उन्हें अर्थ संग्रह में यत्नशील देखकर न कौतूहल हुआ न प्रसन्नता, केवल एक गंभीर विषाद की अनुभूति से हृदय भर आया। हिरण्यगर्भा धरती वाला हमारा देश भी कैसा विचित्र है, जहाँ जीवन शिल्प की वर्णमाला भी अज्ञात है, वहाँ साधनों का हिमालय आप देख सकते हैं दोस्तों, वहाँ साधनों का वह हिमालय जो होता है कि उसमें जो स्थिति होती है कि खड़ा कर देता है और जिसकी उंगलियों में सृजन स्वयं उतर कर पुकारता है, उसे साधन शून्य रेगिस्तान में निर्वासित कर जाता है। निर्माण की इससे बड़ी विडंबना क्या हो सकती है कि शिल्पी और उपकरणों के बीच में आग्नेय रेखा खींचकर कहा कि कुछ नहीं बनता या सब कुछ बन चुका है।
तो आइए इस आधार पर जो प्रश्न हैं उनके सही उत्तर देखते हैं। इस गद्यांश के आधार पर कौन सा कथन उपयुक्त है आपको बताना है। तो इसमें कि धृतराष्ट्र को भ्रम हो गया था। दूसरा है कि कल्पनिक, काल्पनिक, कल्पना वास्तविकता के प्रकट हो जाने पर खंडित हो जाती है। तीसरा है कल्पना निर्मित शरीर असत्य है और पार्थिव शरीर सत्य है। और चौथा है कि कविंद्र रविंद्र के दर्शन से लेखिका का भ्रम मिट गया। तो इसमें सही उत्तर इस गद्यांश के आधार पर होगा कि कल्पना वास्तविकता के प्रकट हो जाने पर खंडित हो जाती है। अगला प्रश्न है, अंतिम बार टैगोर का दर्शन करने पर लेखिका को विषाद क्यों हुआ? तो इसलिए कि टैगोर जैसे महान कलाकार को भी भौतिक साधन जुटाना पड़ रहा है, इसलिए टैगोर का दर्शन करने पर लेखिका को विषाद हुआ। और अगला है कि इस गद्यांश में लेखिका पाठकों को क्या बताना चाहती है? तो उत्तर है कि इस गद्यांश में लेखिका पाठकों को ये बताना चाहती हैं कि टैगोर जैसे कलाकार की वृद्धावस्था में साधनहीनता पर दुख प्रकट किया है लेखिका ने कि कैसे इस महान कलाकार को भी जीवन की संध्या बेला यानी वृद्धावस्था में शांति निकेतन के लिए धन संग्रह करना पड़ रहा है। अगला प्रश्न है, गद्यांश का केंद्रीय भाव जो है किस कथन में निहित है? तो सही उत्तर है कि गद्यांश का केंद्रीय भाव ये है कि महान लोगों को भी सत्कार्य हेतु धन एकत्र करने के लिए भीख मांगनी पड़ जाती है। तो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। एक प्रश्न और जो है ये भी गद्यांश आधारित है, जो अगले कुछ प्रश्न हमारे चार प्रश्न हैं गद्यांश आधारित है, गद्यांश पढ़ लेते हैं। भारतवर्ष की, भारतवर्ष पर प्रकृति की विशेष कृपा रही है। यहाँ सभी ऋतुएं अपने समय पर आती हैं, पर्याप्त काल तक ठहरती हैं। ऋतुएं अपने अनुकूल फल फूलों का सृजन करती हैं। धूप और वर्षा के समान अधिकार के कारण यह धरती शस्य श्यामला हो जाती है। यहाँ का नगाधिराज हिमालय कवियों को सदा से प्रेरणा देता आ रहा है और यहाँ की नदियाँ मोक्षदायिनी समझी जाती हैं। यहाँ कृत्रिम धूप और रोशनी की आवश्यकता नहीं पड़ती। भारतीय मनीषी जंगल में रहना पसंद करते थे। प्रकृति प्रेम के कारण ही यहाँ के लोग पत्तों में खाना पसंद करते हैं। वृक्षों में पानी देना धार्मिक कार्य समझते हैं। सूर्य और चंद्र दर्शन नित्य और नैमित्तिक कार्यों में शुभ माना जाता है और यहाँ पशु पक्षी, लता गुल्म, वृक्ष तपोवनों के जीवन का एक अंग बन गए थे। इस गद्यांश के आधार पर आगे जो प्रश्न हैं उनके उत्तर आपको देने हैं। इस गद्यांश में सस्य श्यामला का क्या अर्थ है? तो उत्तर है सस्य श्यामला का अर्थ होता है हरी भरी फसलों वाली। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, भारतीय मनीषी जंगल में रहना क्यों पसंद करते थे? इसलिए कि वे प्रकृति प्रेमी थे। ऑप्शन डी सही उत्तर है। और अगला प्रश्न है कि गुल्म का क्या तात्पर्य है? तो गुल्म का अर्थ होता है झाड़। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। और इस सीरीज का आखिरी प्रश्न है कि उपर्युक्त गद्यांश निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये प्रकृति प्रेम से संबंधित है। और इस गद्यांश में ये बताया गया है कि भारतवर्ष में प्रकृति पर विशेष कृपा रही है प्रकृति की, और यहाँ के लोग प्राकृतिक शक्तियों में विश्वास करते हैं। यहाँ पेड़ पौधे, पशु पक्षी, गुल्म तृण सभी को जो है एक दूसरे से या उनके जीवन के अंग के रूप में शामिल किया गया है। लोग प्रकृति प्रेम यहाँ पर इससे ज़्यादा जुड़े हुए हैं या प्रकृति से जुड़े हुए हैं, उनका प्रकृति से लगाव और जुड़ाव है। तो इस गद्यांश के आधार पर प्रकृति प्रेम इसका जो है मूल विषय है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें हमने देखिए सीसैट प्रश्न पत्र जो UPPCS परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा के अंतर्गत पूछा जाता है, इसमें सामान्य हिंदी और कॉम्प्रिहेंशन से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न थे उनको हमने कवर कर लिया है। 2012 में सीसैट प्रश्न पत्र शुरू हुआ था और 2012 से लेकर 2021 तक के सीसैट में पूछे गए हिंदी और बोधगम्यता के प्रश्नों को हमने कवर कर लिया। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।